बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I hope you are well. So आज जैसे कि आप लोग को मैंने अपडेट दी दी थी रात को ही कि हम जो है क्या करेंगे, हम अपना सिलेबस जो है वो फ़र्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों का साथ लेके चलेंगे, ठीक है। तब तक साथ लेके चलेंगे जब तक हमारे सेकंड ईयर स्टूडेंट का क्या ना हो जाए, एग्ज़ाम्स ना हो जाए, क्योंकि अभी सेकंड ईयर के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं तो फ़िलहाल उनके लिए हमने बायो को अपने वीकली टेस्ट सेशन से स्किप कर दिया। हम फ़िलहाल बायो को स्किप कर देंगे, हम फ़िलहाल अपने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर को लेके चलेंगे, ठीक है। फर्स्ट ईयर कौन से, chemistry फिज़िक्स, इस तरह से इसका भी chemistry फिज़िक्स, मतलब chemistry physics first year second year हमारे वीकली टेस्ट सेशन में, ठीक है, वीकली बेसिस पे फोर चैप्टर का टेस्ट होगा, ठीक है। दो जो है first year chemistry, first year physics और दो जो है सेकेंड ईयर फिजिक्स और सेकेंड ईयर chemistry, ठीक है। इस तरह से टोटल चार चैप्टर का हमारे वीकली टेस्ट सेशन जो होगा हमारा, उसमें इस तरह से हमारा क्या होगा, टेस्ट होगा। फर्स्ट ईयर chemistry और फिज़िक्स और सेकेंड ईयर फिज़िक्स और chemistry, इन दोनों के chemistry फिज़िक्स के बहुत ज़्यादा ट्रिकी होते हैं। ट्रिकी इस बेस पे मतलब इसमें बहुत ज़्यादा जो है ना समझने की चीज़ें होती हैं, प्रैक्टिस की चीज़ें होती हैं, प्रैक्टिस बहुत होती है। तो इस वजह से अभी अगर मैं आ, मैं वेट नहीं कर सकती सेकेंड ईयर वालों को ना, तो अभी फ़िलहाल इसमें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस और कैलकुलेशन वाली चीज़ें होती है, तो इस वजह से मैं चाह रही हूँ कि हम chemistry और फिज़िक्स को अभी से स्टार्ट कर दें, ठीक है। तो इस वजह से मैंने यही सोचा कि यार बायो तो हो जाएगी, बायो तो लास्ट में भी हम लोग कर लेंगे इंशाल्लाह। जून में जब हम बायो को स्टार्ट करेंगे तो हमारा बायो हो जाएगा, लेकिन chemistry फिज़िक्स को अभी से हमने स्टार्ट करना होगा। और ये बहुत ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोग के लिए, जो प्लेटफॉर्म मैं दे रही हूँ आपको अपने चैनल पे Doctor Dina Wazir Academy, ठीक है। इसमें मतलब आपको फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों को मैं लेके चल रही हूँ, ठीक है। मतलब अगर कोई फर्स्ट ईयर वाला स्टूडेंट है, ठीक है, तो वो फर्स्ट ईयर जो मैं वीकली वीकली बेस पे जो टेस्ट सेशन है उसमें फर्स्ट ईयर के अलग चैप्टर के लिंक होंगे, सेकंड ईयर का अलग टेस्ट लिंक होगा। तो फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट अपना फर्स्ट ईयर वाला अटैम्प्ट करे, सेकंड ईयर वाला अपना सेकंड ईयर वाला अटैम्प्ट करे। अगर कोई Mdcat वाला स्टूडेंट है तो वो तो दोनों ही अटैम्प्ट करेगा, ठीक है, अगर उसके लिए पॉसिबल है तो, ठीक है। सो ये सारी अपडेट थी जो मुझे देनी थी। अब हम अपने टॉपिक्स पर आते हैं। ये टॉपिक्स आपको कि कौन सा चैप्टर है, ये fundamental principle of chemistry, first year chemistry का फर्स्ट चैप्टर है, ठीक है। मैंने अब ये जाहिर सी बात है जब मैंने अनाउंसमेंट कर दी तो मुझे लेक्चर भी तो प्रोवाइड करना है, ठीक है। सो इस वजह से जो है मैंने ये लेक्चर प्रोवाइड किया है, ठीक है, ये लेक्चर मैंने प्रोवाइड कर दिया आपको। अच्छा, तो अब हम चलते हैं आ, अपने टॉपिक्स पर, ठीक है।
जो हमारे टॉपिक्स हैं, सबसे पहले एम्पेरिकल फार्मूला को देखेंगे, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ chemistry की जो टॉपिक्स हैं, और ये पता है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके Mdcat के लिहाज से भी, आपके फर्स्ट ईयर के लिहाज से भी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इसमें से चार से पाँच एम सी क्यूज़ तो आ ही जाते हैं, ठीक है। और बच्चे मेडिकल स्टूडेंट को ये बहुत ज़्यादा टफ लगता है क्योंकि वो समझते हैं कि यार ये तो कैलकुलेटर के बिना हो ही नहीं सकता। तो नहीं, मैं आपको विदाउट कैलकुलेटर ऐसी ट्रिक्स दूंगी जिसकी बदौलत क्या करेंगे आप ईजिली जो है अपना आपका ये वाला चैप्टर कवर हो जाएगा। विदाउट कैलकुलेटर मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से करना है इसको, ठीक है। तो बस आप लोगों ने साथ देना है, इस चैनल को प्रमोट करना है, अपने कॉलेजेस में फर्स्ट ईयर क्लासेस में जाके बोलना है, सेकंड ईयर अपने फ्रेंड्स को भी बोलना है, ठीक है। और इस तरह से हर जगह आपने इस चैनल के बारे में और मेरे बारे में बताना है और लिंक प्रोवाइड करना है, मेरा नंबर प्रोवाइड करना है, ठीक है, ताकि वो मुझसे राब्ता कर सके और मैं उनको ज्वाइन करवा सकूँ एक चैनल, या आप चैनल का लिंक भी दे दें, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें आप पे डिपेंडेंट है कि आप कितनी हेल्प करते हैं, कितना सपोर्ट करते हैं मुझे, ठीक है। मैंने अपनी स्टडीज़, अपने <laughs> जो टारगेट्स हैं वो फिलहाल साइड पे कर दिए हैं क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि पहले मैं लेक्चर वगैरह प्रोवाइड करूँ ताकि तब तक आप लोग वो देखें, तब तक जब मैं फारिग होती हूँ फिर मैं आपको पास पेपर के एम सी क्यूज़ करवाऊँगी इंशाल्लाह, ठीक है। तो टॉपिक क्या है, सबसे पहले अब इसमें हम एम्पेरिकल फार्मूला देखेंगे। एम्पेरिकल फार्मूला को देखने के बाद हम देखेंगे कि यार एम्पेरिकल फार्मूला निकालते कैसे हैं, उसके स्टेप्स क्या हैं वो देखेंगे। उसके बाद हम मॉलिक्यूलर फार्मूला देखेंगे, फिर हम परसेंट ऑफ एलिमेंट किस तरह से निकाल सकते हैं वो देखेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक्स हैं आज के लेक्चर के हमारे। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले एम्पेरिकल फार्मूला। एम्पेरिकल फार्मूला को आप डिफाइन किस तरह से कर सकते हैं, व्हाट इज एम्पेरिकल फार्मूला? आप लोग मुझे खुद बताएं एम्पेरिकल फार्मूला किस तरह से डिफाइन करेंगे। आप बोलेंगे कि एम्पेरिकल फार्मूला तो जो है simplest whole number ratio between the atoms of different elements in a compound. मतलब एक कंपाउंड है, अब ये कुछ बच्चे ये इन्होंने रटी रटाई होती है, ठीक है, लेकिन अब उनसे अगर उनको घुमाया जाए ना तो वो घूम सकते हैं, मतलब उन्होंने तो रट्टा लगाया होता है तो फिर वो घूम भी सकते हैं, वो गलत भी करके आ जाए। तो मैं आपको समझा रही हूँ ये जो डेफिनेशन है ना कि ये formula which represent simplest whole number ratio between the atoms of different element in a compound is called empirical formula. तो ये फार्मूला क्या कह रहा है, ये बात तो आपको समझ आ गई कि यार सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो। अब मैं आपको बता रही हूँ पूरी डेफिनेशन। जैसे कि एक कंपाउंड है C six H twelve O C, कौन सा कंपाउंड है जल्दी से बताएं मुझे। ये ग्लूकोज है, ये क्या है, ग्लूकोज है, तो ये कंपाउंड है। अब मैं कह रही हूँ कि अब ये जो कंपाउंड के अंदर जो एलिमेंट है, कौन कौन से एलिमेंट है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है। अब मैं कह रही हूँ इस कंपाउंड के अंदर जो एलिमेंट्स है, इन एलिमेंट्स के जो एटम्स हैं, जैसे कार्बन है ये एक एलिमेंट है, इसके एटम कितने हैं, छः एटम है। तरह से हाइड्रोजन है ये एक एलिमेंट है, इसके एटम बारह है, ऑक्सीजन एक एलिमेंट है, इसके एटम सिक्स है, ठीक है। तो अब हम ये कह रहे हैं, इस डेफिनेशन में ये कह रहे हैं कि भाई फार्मूला जो है ना, अब हमने इस कंपाउंड का, इस कंपाउंड के अंदर जो एलिमेंट्स हैं और एलिमेंट्स के जो आ, आ, मतलब इस कंपाउंड के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उनके एटम्स के दरमियान जो सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो निकालेंगे ना, वो हमारा एम्पेरिकल फार्मूला होगा। अब किस तरह से निकाल सकते हैं, मैं दोबारा से इसको लिख देती हूँ। ग्लूकोज का फार्मूला है ये, ठीक है।
ठीक है, अब इसका सिंपलेस्ट किस तरह से निकल सकता है? अब आप लोग देखें कि ये सिक्स, ट्वेल्व और सिक्स तीनों कौन से टेबल में आ सकते हैं, कौन से टेबल में आते हैं कि हम उसको डिवाइड कर सकें। ठीक है, तो आपने देखा कि यार सिक्स के टेबल में ट्वेल्व भी आता है और सिक्स भी आता है, जाहिर सी बात है। तो फिर आपने क्या किया, सिक्स से ही इसको डिवाइड कर दिया। तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स। तो सिंपलेस्ट क्या आया, आ, जो होल नंबर रेशियो है, सी वन है, कुछ भी नहीं है वहाँ पे, वन ही होता है। ठीक है, एच टू है और ऑक्सीजन भी वन है, कुछ भी नहीं हो तो मतलब इसका मतलब ये ग्लूकोज का एम्पेरिकल फार्मूला क्या आया, C H two O, C H two O मतलब C one H two O one. ठीक है, या सी जहाँ पे कुछ भी नहीं होता वहाँ पे वन होता है। तो C H two O empirical formula किसका आया, ग्लूकोज का। तो इस तरह से हमने क्या निकाल लिया, empirical formula, simplest empirical formula. अब मैं सिर्फ एम्पेरिकल फार्मूला कहूँगी, अब आप लोग समझ गए कि व्हाट इज़ एम्पेरिकल फार्मूला। ठीक है, बाकायदा मैंने वो डेफिनेशन को ना आपको यहाँ पे करके दिखा दिया था कि आप लोग समझ जाए। ठीक है, तो सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो आप शॉर्टली कह सकते हैं, और बाकायदा तो मैंने बता दिया पूरी डेफिनेशन के between the atoms of different elements in a compound. ठीक है, जो डिफरेंट एलिमेंट्स थे इनके एटम्स की जो सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो हमने निकाल ली। ठीक है, सो एम्पेरिकल फार्मूला की डेफिनेशन आपको समझ आ गई, याद भी हो गई होगी जिस तरह से मैंने आपको बताया। अच्छा, अब मैं कह रही हूँ, अच्छा इन्हों मैंने आपको ग्लूकोज की एग्जाम्पल दी थी, इन्होंने मतलब एग्जाम्पल किसकी दी है ये भी हम मैं आपको समझा सकती हूँ कि C H is empirical C six H six. ठीक है, ये सी सिक्स एच सिक्स क्या है, कोई मुझे जल्दी से कमेंट करके बताए। ये बेंजीन का फॉर्मूला है। ठीक है, बेंजीन क्या है, सी सिक्स एच सिक्स, ये क्या है, बेंजीन। अच्छा, अब ये बेंजीन जो है सी सिक्स एच सिक्स, अब आप देखें इसका एम्पेरिकल फार्मूला कैसे निकलेगा। सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो दोनों सिक्स सिक्स है, मतलब सिक्स के टेबल से हो जाएगी, तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, तो सी वन एच वन मतलब सी एच भी लिख सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी नहीं होता, वहाँ पे वन होता है। तो देखें सी सिक्स एच सिक्स का एम्पेरिकल फार्मूला देखें ये है, और ये जो सी सिक्स एच है ना, इसको मॉलिक्यूलर फार्मूला कहते हैं। जिस तरह से हमने ग्लूकोज का देखा था C X H twelve O six, वो कौन सा फार्मूला था, वो मॉलिक्यूलर फार्मूला था। उस मॉलिक्यूलर फार्मूला को हमने एम्पेरिकल फार्मूला में सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो में, इस तरह से सी सिक्स एच सिक्स जो कि एक मॉलिक्यूलर फार्मूला है, इसको हमने एम्पेरिकल फार्मूला जो कि सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो जिस जो कि क्या आया इसका सी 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 एच आया। ठीक है, तो इस तरह से वो एम सी क्यूज दे सकते हैं कि सी सिक्स एच सिक्स का एम्पेरिकल फार्मूला क्या होगा, तो ये बिल्कुल बच्चों वाला है, अपने फ़ौरन वहाँ पे एक ऑप्शन होगा सी एच, तो आपने उस पर टिक करना है। इस तरह से वो ग्लूकोज का लिखेंगे C six H twelve O six, ठीक है, वो बोलेंगे इसका वो क्या है, अभी आपने मैंने निकलवाया था, तो उसका एम्पेरिकल फार्मूला क्या है, वहाँ पे लिखा होगा सी एच टू ओ एक ऑप्शन में, तो वो आपने टिक करना है। या वो आपको क्या करेंगे, या वो आपको इस तरह से भी घुमा सकते हैं कि सी एच दिया होगा, वो बोलेंगे इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, तो आपने फ़ौरन देख लेना कि सी एच तो ये तो बेंजीन का एम्पेरिकल फार्मूला है, तो बेंजीन का मॉलिक्यूलर फार्मूला पूछ रहे हैं तो जाहिर सी बात है सी एच सिक्स आएगा। इस तरह से बेंजीन वो ग्लूकोज का वो दे सकते हैं सी एच टू ओ, वो आपसे पूछते हैं कि इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है ग्लूकोज का, तो आपने जाहिर सी बात है C six H twelve O six आएगा। अगर आपने प्रैक्टिस की होगी तो आपकी फिंगर टिप्स पे होगी सारी चीज़ें। ठीक है, सो एम्पेरिकल फार्मूला हो गया। अब हम देखते हैं मॉलिक्यूलर फार्मूला। मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या अभी जैसे मैंने ऊपर बताया कि molecular formula actual number of atoms in a molecule बताता है। जिस तरह से हमने देखा कि C six H twelve O six ये एक्चुअल थे ना कि भाई कार्बन एलिमेंट के सिक्स एटम है, हाइड्रोजन के ट्वेल्व है, ऑक्सीजन के सिक्स एटम है, ये एक्चुअल बता रहा था। मतलब, मतलब जो असल में थे ना ऑक्सीजन के अंदर जो कार्बन के एटम वो सिक्स थे और हाइड्रोजन के ट्वेल्व थे, ऑक्सीजन के सिक्स थे, तो ये असल में ये बता रहा है। असल में जो एक्चुअल नंबर ऑफ एटम्स बताता है किसी भी मॉलिक्यूल में, वो हमारा मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है, ठीक है। जिस तरह से हमने बेंजीन में देखा था कि वो सी सिक्स एस बता रहा था, मतलब असल में ये है, लेकिन उसका एम्पेरिकल फार्मूला हमने ये निकाला तो कि सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो है, ठीक है। अच्छा, तो मॉलिक्यूलर फार्मूला की डेफिनेशन फिर क्या हुई कि represent actual number of atom in a molecule, ये बात बस इसमें आपने ये वाली याद रखनी है, इसमें ये वाली याद रखनी है, ठीक है। तो इट्स बेस है on the actual molecule of a substance, मतलब किसी भी सब्सटेंस जैसे ग्लूकोज का या बेंजीन का आपने देखा तो उसकी जो एक्चुअल मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, उसको ये रिप्रेजेंट करता है, उस पर बेस करता है, ठीक है। अब अगर हम रिलेशनशिप देखें, मतलब अगर हम रिलेशनशिप देखें बिटवीन किसके दरमियान, एम्पेरिकल और मॉलिक्यूलर फार्मूला। अब आपने एम्पेरिकल फार्म समझ लिया, मॉलिक्यूलर फार्मूला समझ लिया, अब आप कह रहे हैं कि हम इसमें रिलेशन देखना चाह रहे हैं कि एम्पेरिकल और मॉलिक्यूलर में क्या रिलेशन है। ऊपर वैसे मैं बता चुकी हूँ, ठीक है, कि क्या रिलेशन है, लेकिन फिर भी अब ऊपर तो मैंने आपको समझाया है कि भाई वो सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो होता है, वो एक्चुअल होता है, एक्चुअल को सिंपलेस्ट में किस तरह से करते हैं, सिंपलेस्ट को एक्चुअल में किस तरह से करते हैं, किस तरह से एमसीक्यूज आते हैं, वो मैंने बता दिया। लेकिन अब मैं आपको उनका बाकायदा फार्मूला बताने जा रही हूँ कि भाई रिलेशनशिप अगर मैं आपको फार्मूले से बताऊँ तो देखिए मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है ना वो बराबर होता है is equal to N multiply empirical. N क्या होता है, ये जो है एक वो होता है, इसे कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, एन जो होता है ये इंटीजर होता है, ठीक है, ये इंटीजर होता है। इंटीजर मतलब ये one two three four five किसी भी नंबर में हो सकता है, ठीक है। वो आप जब निकालेंगे एन को, ये जो इंटीजर है ना इसको भी निकालने का एक फार्मूला है। तो जब भी आपके पास इंटीजर किसी भी नंबर में निकलेगा तो उस इंटीजर को आपने एम्पेरिकल फार्मूला से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपका, आप बेंजीन का एम्पेरिकल फार्मूला सी एच है और उसका इंटीजर निकला है सिक्स, तो आपने क्या कर देना है, six multiply by C H करेंगे तो इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या आएगा, सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। इस तरह से ये आ, होता है, ये फार्मूला इस तरह से यूजेबल होता है, जिस तरह मैंने आपको अब एग्जाम्पल दी, ठीक है, कि अगर एम्पेरिकल फार्मूला सी एच हो, आपको पता है कि इसका एम्पेरिकल फार्मूला है बेंजीन का, और एन इंटीजर आपने जब निकाला तो वो सिक्स आया, तो जब आपने इसको मल्टीप्लाई किया तो मॉलिक्यूलर फार्मूला आपके पास क्या आया, सी सिक्स एच सिक्स। तो इस तरह से मॉलिक्यूलर फार्मूला निकलता है, ठीक है। ये इंटीजर भी निकालने का अलग प्रोसीजर है, प्रोसेस है, फार्मूला है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला बताया जा रहा है कि अगर आपके पास इंटीजर है और एम्पेरिकल फार्मूला आपको पता है तो आप एम्पेरिकल फार्म इंटीजर को एम्पेरिकल फार्मूला से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास molecular formula mean actual number of atoms in a molecule निकल जाएंगे। इस तरह से ग्लूकोज का भी आप कर सकते हैं कि सी सी एच टू था ना एम्पेरिकल फार्मूला, अच्छा उसको आप, उसको, उसका भी इंटीजर सिक्स है। जब आप उसको सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा? C six H twelve O six six one ज़ा सिक्स सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व सिक्स सिक्स वन ज़ा सिक्स। तो इस तरह से। अब ये इंटीजर आपने याद नहीं करनी, मतलब ये निकल सकते हैं, ये निकालने का प्रोसेस होता है, फार्मूला होता है। और ये तो आपको पता है ना कि यार सी एच है तो इसको जब हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो हमारे पास ये बेंजीन का फार्मूला आएगा, तो इसको, इसका तो पता होगा ना, तो बिल्कुल सिंपल सी बातें हैं। इस तरह से ग्लूकोज का आपको पता है कि सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे सी एच टू को, तब हमारे पास actual number of ratio C six H twelve O six निकलेगा। ठीक है, ये सारी बातें हो गई। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। ठीक है, अच्छा इंटीजर जिस तरह से मैंने बताया कि इंटीजर बाकायदा निकलता है, इंटीजर को आप इसी फार्मूले को अरेंज करके निकाल सकते हैं। यहाँ तक आप सबको समझ आ गई। अब मैं इंटीजर को इसी फार्मूले से किस तरह से आप अरेंज करके निकाल सकते हैं, ये इंटीजर यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, दिख रहा है मल्टीप्लाई हो रहा है। अब ये एम्पेरिकल फार्मूला इंटीजर से यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये अगर ये empirical formula is equal to के उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो फिर क्या होगा, molecular formula divide by empirical formula. ठीक है, तो आपके पास इंटीजर निकल जाएगा। ठीक है, तो इंटीजर निकालने का क्या है प्रोसेस, सॉरी फार्मूला, इसी फार्मूले को आपने अरेंज किया। कौन से फार्मूले को अरेंज किया, इसी फार्मूले को, molecular formula N multiply empirical formula को जब आपने अरेंज किया तो आपने कहा कि यार एन जो है एम्पेरिकल फार्मूला एन से मल्टीप्लाई हो रहा था, तो ये मॉलिक्यूलर फार्मूला है ना, इसके एम्पेरिकल फार्मूला को मैंने नीचे ही लिख दिया क्योंकि वहाँ पे इंटीजर से मल्टीप्लाई हो रहा था तो is equal to के उस साइड आए तो डिवाइड में आ गए, तो ये इंटीजर का आपको फार्मूला निकल गया। ठीक है, मतलब आपने किसी भी अगर कंपाउंड का इंटीजर निकालना है, ठीक है, तो आपने क्या कर देना है, उसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है, सॉरी फार्मूला नहीं मॉलिक्यूलर मास, मैं गलत कह रही हूँ, मतलब वो गलती हो जाती है, मॉलिक्यूलर मास और जो एम्पेरिकल मास निकला है, ठीक है, एम्पेरिकल मास जो निकला है उसको जब आप मॉलिक्यूलर मास को एम्पेरिकल मास से डिवाइड कर देंगे तो आपको उसका इंटीजर आ जाएगा। अब किस तरह से ये मॉलिक्यूलर मास निकलेगा, अब जैसे आपको पता है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, C six H twelve O six है, किसका, ग्लूकोज का। तो अब इसका मॉलिक्यूलर मास आप नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हैं ना, कार्बन का क्या है एटॉमिक मास बारह, और ये कितने कार्बन है सिक्स, ठीक है, और प्लस करके हाइड्रोजन के वन है एटॉमिक मास और ट्वेल्व है, इस तरह से ऑक्सीजन का सिक्सटीन एटॉमिक मास है और छः है। तो अब इनको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे एक वैल्यू आ जाएगी, ये ट्वेल्व होगा, और यहाँ पे एक, जब इन सबको प्लस करेंगे तो आपके मॉलिक्यूलर मास निकल जाएगा, ठीक है, जो कि वन एटी होगा। ठीक है, फिर आपने वन एटी, वन एटी तो आपके पास आ गया। अब एम्पेरिकल मास किस तरह निकालेंगे, अब आपने दोबारा से ग्लूकोज का एम्पेरिकल फार्मूला देखना है, क्योंकि एम्पेरिकल मास तो एम्पेरिकल फार्मूला से ही निकलेगा ना, जो कि ग्लूकोज का सी एच टू है। जिस तरह से हमने मॉलिक्यूलर मास किस तरह से निकाला, मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ ग्लूकोज, मतलब मैं ग्लूकोज एग्जाम्पल दे रही हूँ। ठीक है, अब एम्पेरिकल फार्मूला आपने देखा कि ग्लूकोज का ये है, आपने कहा ट्वेल्व टू सिक्सटीन, कितने हुए ये, आप अगर इसको प्लस करेंगे इस तरह से टू थर्टी, ठीक है, थर्टी एम्पेरिकल मास, मतलब ग्लूकोज का मैं बता रही हूँ कि हमने ग्लूकोज को एज ए एग्जाम्पल सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, ग्लूकोज को तो हमने देखा कि उसका मॉलिक्यूलर मास वन एटी आया था और एम्पेरिकल मास उसका थर्टी आया था, तो थ्री से थ्री कैंसिल, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स एटीन, तो इंटीजर इसका कितना आया, देखिए सिक्स आया है ना, जो हमने पहले बताया था कि ग्लूकोज का इंटीजर सिक्स आता है, तो वो किस तरह से सम-, इस फॉर्मूले से आपने देख लिया कि किस तरह से सिक्स आया, तो देखिए मैंने साथ साथ आपको करवा भी दिया, ठीक है। और आप, आपको मैं होमवर्क दे रही हूँ कि आपने जिस तरह से मैंने अभी ग्लूकोज का करके बताया, आपने बेंजीन का करना है, बेंजीन का इंटीजर निकालना है, ठीक है। और, और बेंजीन का कर ले और दोबारा से प्रैक्टिस के लिए जो मैंने करवाया C six H twelve O six mean glucose, इन दोनों के इंटीजर निकालें, ठीक है। आप वही इंटीजर आएंगे जिस तरह से हमने ग्लूकोज का देखा सिक्स है, इसका भी सिक्स ही आएगा, ठीक है। लेकिन आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा, ये आपका होमवर्क है। अच्छा, अब आते हैं हम परसेंट ऑफ एलिमेंट। तो परसेंट ऑफ एलिमेंट क्या समझते हैं परसेंट ऑफ एलिमेंट से आप? The number of gram of an element in hundred gram compound. अब ये जो है स्टूडेंट रट्टा लगाते हैं मोस्टली, आप खुद बताएं आपने रट्टा नहीं लगाया। आपको कोचिंग में जो है जो सर ने समझाया होगा आपको कुछ समझ नहीं आया होगा। हाँ सुनो गया मेरा, मैं कह रही हूँ कि आपको जो कोचिंग में, अ, आपको ये डेफिनेशन लिखवा दी और आपने फ़ौरन बिना कुछ पूछे रजिस्टर में छाप ली और आपने क्या किया, घर जाके उसको रट्टा लगाने मसरूफ़ हो गए, मतलब आपने फुल रट्टा लगाया लेकिन आपके पल्ले कुछ पड़ा नहीं। ऐसा ही है ना, ऐसा ही होगा, क्योंकि मैं भी आपकी मतलब जहाँ पे आप हैं उसी जगह से मैं भी उठ के आई हूँ। अच्छा, तो अब से आप लोग रट्टा नहीं लगाएंगे, जिस तरह से मैंने पहले आप अभी इससे पहले कितना ज़बरदस्त तरीके से मैंने आपको हर चीज़ समझाई, ठीक है। अगर आप लोग एग्री करते हैं तो फिर मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है, अगर नहीं करते फिर भी बताइएगा। तो परसेंट ऑफ एलिमेंट को देखते हैं, ये डेफिनेशन जो आपको रटवाई जाती है आखिर ये कहती क्या है आपसे, कभी सोचा कि क्या कहती है? देखिए, number of gram of an element in hundred gram compound, कि भाई वो नंबर ऑफ ग्राम जो एलिमेंट है ना, एलिमेंट का जो नंबर ऑफ ग्राम है किसी भी हंड्रेड ग्राम कंपाउंड में, ठीक है। अब इसको मैं समझाने के लिए आपको एग्जाम्पल दूंगी, अदरवाइज आपको समझ नहीं आने वाला। अभी इससे पहले हमने फार्मूला मास ऑफ ग्लूकोज या मॉलिक्यूलर मास कह ले, मॉलिक्यूलर मास ऑफ ग्लूकोज अभी इससे पहले हमने निकाला ना वन एटी, अभी इससे पहले ही हमने जो इंटीजर की वैल्यू निकाली थी तो उसके लिए हमने वन एटी को थर्टी एम्पेरिकल मास से डिवाइड किया तो हमारा इंटीजर सिक्स आया था। ये किया था या नहीं?
तो उसके लिए हमने मॉलिक्यूलर मास निकाला था ग्लूकोज का या नहीं? तो अब आप बोलेंगे मैम यहाँ पे तो फार्मूला मास मेंशन है, तो बेटा formula mass molecular mass is same, ठीक है। फार्मूला मास लिख ले, मॉलिक्यूलर मास कह ले, जो भी कह ले, ठीक है, सेम है। तो अब जैसे कि हमने पहले ही निकाला है कि यार फार्मूला मास या मॉलिक्यूलर मास ऑफ ग्लूकोज हमने खुद निकाला कि यार कार्बन का 12 एटॉमिक मास है और 6 है, 6 एटम है, तो 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 72 आ जाएगा। इस तरह से 1 हाइड्रोजन का 1 एटॉमिक मास है और 12 है, तो 1 मल्टीप्लाई बाय 12 12 ही आना है। ऑक्सीजन का 16 एटॉमिक मास है और 6 एटम है, तो 16 मल्टीप्लाई 6 96 आया। जब इन तीनों को आपने प्लस किया तो आपके पास मॉलिक्यूलर मास आ गया 180 ग्राम पर मोल, ठीक है, 180 ग्राम पर मोल मीन 180 आपके पास क्या आया, मॉलिक्यूलर मास आ गया, किसका, ग्लूकोज का, ठीक है। अब ये जो 180 ग्राम आपके पास मॉलिक्यूलर मास आया, ये बेसिकली ये फार्मूला मास कह लो, ये बेसिकली आपसे कहता क्या है, व्हाट इज से, ये आपसे क्या कहता है, हैं? ये आपसे ये कहता है कि भाई जो 180 है, 180 ग्राम पर मोल जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर मास निकला है, इसका मतलब ये है कि 180 में अगर आप पूछे कि कार्बन कितना है, कार्बन कितना है, कार्बन ग्राम पर मोल कितना है, तो आप बोलेंगे कार्बन जो है वो 72 है, 180 में 72 है। और अगर मैं पूछूँगी कि हाइड्रोजन कितना है तो आप बोलेंगे 180 में से 18 जो, अ, 180 में से 12 जो है वो हाइड्रोजन है। अगर मैं पूछूँगी कि ऑक्सीजन का पार्ट कितना है 180 में, तो आप बोलेंगे 96 ग्राम, यही बोलेंगे ना। अगर मैं आपसे पूछूँ कि कार्बन का 180 में कितना पार्ट है तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे, जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, कोई आपसे पूछे बेटा कितना, कितनी परसेंट, आपके कितने नंबर आए सेकेंड ईयर में, आप क्या कहते हैं, आप नंबर बताते हैं? नहीं, आप क्या बताते हैं, आप परसेंटेज बताते हैं। आप क्या बताते हैं, परसेंटेज बताते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप बोलेंगे मेरे 80% आए हैं तो वो फ़ौरन बंदा समझ जाएगा कि 80% मतलब इसके हर सब्जेक्ट में एटी, 80 प्लस मार्क्स हैं, हर सब्जेक्ट में इसके 80 प्लस मार्क्स आए, इस वजह से तो वो समझ जाएगा ना, जैसे आपने परसेंटेज बता दी उसको, ठीक है। और ये परसेंटेज हमेशा किस में से निकलती है, ये हमेशा 100 में से निकलती है, 100 में से। मतलब जब भी, जैसे कि आप लोग अपने कैलकुलेशन भी करते होंगे, अगर आप लोग के एग्जाम्स में, अ, टोटल जो है आपके, मतलब आप लोग जब अपनी परसेंटेज निकालते हैं तो आप किस तरह से निकालते हैं, जो आपके मार्क्स ऑब्टेन हुए, मतलब ऑब्टेन, जो आपके ऑब्टेन मार्क्स हैं उसको टोटल से डिवाइड कर देते हैं और मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, 100 से। यही होता है ना, सॉरी यही होता है ना। जैसे कि आपके अगर फॉर एग्जांपल 1000 टोटल मार्क्स है और आपके आए कितने 600 और फिर मल्टीप्लाई कर देना है आपने 100 से, तो इस तरह से आपकी परसेंटेज आ जाएगी। तो परसेंटेज हमेशा जो है हंड्रेड ग्राम की बेस पे निकलती है, मतलब परसेंट मीन हंड्रेड, ठीक है। सो ये आपको, आपने परसेंटेज तो निकाली होगी ना अपनी नाइन में, मैट्रिक में, तो इसी तरह से निकलती है परसेंटेज। तो इसी तरह से मैं कह रही हूँ कि अब जैसे कि आपके वो जो टोटल नंबर थे, जिस तरह से मैंने बताया कि आपके टोटल नंबर थाउजेंड थे ना, इस तरह से मैं कह रही हूँ कि ग्लूकोज के टोटल नंबर कितने हैं, मतलब टोटल उसका फार्मूला मास या मॉलिक्यूलर मास कितना है। तो आपने कहा कि ग्लूकोज का जो टोटल मॉलिक्यूलर मास था वो वन एटी था, कितना था, वन एटी था, ठीक है। तो जिस तरह से आपने कहा कि भाई मेरे टोटल नंबर जो थे वो थाउजेंड थे, तो मेरे जो ऑब्टेन मार्क्स होंगे उसको मैं थाउजेंड से ही डिवाइड करूँगी, क्योंकि टोटल मार्क्स तो मेरे वही थे, और हंड्रेड से फिर जब इन दोनों को डिवाइड करने के बाद उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँगी तो मेरा परसेंटेज आ जाएगा। इस तरह से मैं कह रही हूँ कि ग्लूकोज का, ग्लूकोज के टोटल मार्क्स में ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर मास कितना था, आपने कहा वन एटी, तो वन एटी से ही डिवाइड होगा ना। अब आपने कहा कि वन एटी है उसका ना, अब मैं कह रही हूँ कि ग्लूकोज में आप मुझे बताएं कि कार्बन का कितना पार्ट है, ठीक है। तो आपने कहा कि 180 में अगर मैं आपको बताऊं तो 72 पार्ट है। फिर मैंने कहा हाइड्रोजन का आप मुझे पता है, आपने कहा 12 है। फिर मैंने कहा अच्छा ऑक्सीजन का बताया, आपने कहा 96 है, ठीक है। तो इस तरह से जो है अब ये 180 में ये कह रहा है कि मैं इतना हूँ, मैं इतना हूँ, मैं इतना हूँ। कार्बन कह रहा है मैं इतना हूँ, हाइड्रोजन कह रहा है मैं इतना हूँ, ऑक्सीजन कह रहा है मैं इतना हूँ 180 में। अब हमने पता लगाना है, अब जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे ड्रॉ करके बताया था कि अब हमने इनकी परसेंटेज निकालनी है कि यार परसेंटेज ये कितने हैं, मतलब हमें ये जानना है कि ये 100 ग्राम कंपाउंड में कितने हैं, ठीक है। तो 100 ग्राम कंपाउंड में हम क्या करेंगे कि जो इस, जो ये कह रहे हैं ना कि मैं इतना हूँ, कार्बन कह रहे हैं कि मैं 72 ग्राम हूँ अपने 180 में।